और इस वक्की बड़ी ख़वर आपको बता दू ममता बेनर जी तो मीडिया कर्मियों से बात करी रही है शुक्रियादा कर रही है के इंडरी सरकार से यह कह रही है कि आप देशवासियों को कोरोना की वैक्सीन फ्री में लगवा दीजिए लेकिन अमित मालविया का ट्वीट आया जो कि नाशनल इंचार्ज है बीजेपी के आईटी डिपार्टमेंट के उन्होंने लिखा है इस बिग यह बड़ी चीज है ममता बेनर जी जो की मुख्यमंत्री है पश्चिप बंगाल की वह नंदी ग्राम हार गई है बीजेपी के सुविंदू अधिकारी 1622 वोटों स की या चीफ मिनिस्टर पत्की शपत ग्रैंड करने की वह यह भी लिखते हैं कि उनकी यह जो हार है वह धब्बा है टी एमसी की विजय पर इस वक्त मेरे साथ मनुग्या लोईवाल जुड़ी हुई है पंकज मेरे सहयोगी सहयोगी भी बने हुए और हमारा जो आकड़ा है चुनाव आयुक का जो आकड़ा है वो क्या खहता है वो भी मैं आपको बताऊंगी लेकिन ये इस वक्त की बड़ी खबर है मंता बेनर जी उन्निस सो से ज्यादा वोटों से हार गई है सुवेंदू अधिकारी से नंदी ग्राम से उन्निस सो तिरपन वोटों से मंता बेनर की नंदी ग्राम हार गई है सुवेंदू अधिकारी ने उनके अपने सिपय सालाड हमता बेनर जी को भूल चटा दी नंदीग्राम में उन्नस सो तिरपन वोटों से हा पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री मंता बेनर जी नंदी ग्राम घू एा बीजेपी के लिए ये सबसे बड़ा विजय का मौका इस वक्त यह यह कहिए विजय पल है क्योंकि ममता बेनर जी यह कह रही थी कि इस बार 2021 है तो मैं चाहती थी कि दो सो पार जाए टीमसी की सीटे टीमसी ने यह कर दिखाया लेकिन आप बड़ी ख़बर या रही है कि ममता बेनर जी की पार्ट देंके मुक्यमंतरी ममता बेनर जी से अभी थोड़ी देर पहले पूछा गया था तो उनने का जिस पार्टी ने दो सो से ज्यादा सीट पर जीत हासिल की हो उसके लिए एक दो सीट क्या बात है यह बात सच है कि मुक्यमंतरी ममता बेनर जी की सबसे बड़ी लड़ाई करीब 5500 वोट से जीत चुकी है लेकिन अभी वीजेपी का ये क्लेम और ट्वीट आ रहा है ये कहकर कि तुरुणुमूल कॉंग्रेस की मुख्या ममता बनर्जी मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ट्रेल कर रही है करीब 1500 वोट से सच्चाई क्या है इस पर जवाब दे ही है अभी सबकी लेकिन ये भी बड़ी बात है कि तुरुणुमूल कॉंग्रेस ने आज जो 200 से ज्यादा सीट से विजय हासिल की है ये कहकर मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने ये साबित कर दिया है कि बंगाल में खैला हो दे है आप को रखे आगे झाल कि विजय जो दोग्या है कि इस भी सबक्राइब झाल कि विजय का कि दे दो दो दोगी झाल झाल